हेलो एवरीवन, आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे some measurable quantities and their units. तो हमारा जो आज का टॉपिक है ये Physics के रिलेटेड है, जहाँ पर हम लोग कुछ क्वांटिटीज़ के बारे में जानेंगे और उन क्वांटिटीज़ को मापने के लिए कौन सी यूनिट्स का इस्तेमाल किया जाता है और कौन सा सिंबल को लगाकर ही उस यूनिट को डिनोट किया जाता है, उन सब के बारे में हम यहाँ पर ब्रीफली डिस्कस करने वाले हैं। आज है सैटरडे और हम सोच रहे हैं कि हर एक सैटरडे यानी शनिवार को हम एक जनरल नॉलेज की वीडियो आप तक पहुंचाएँ, अलग-अलग टॉपिक्स के ऊपर बेस्ड, ताकि आप तक वो नॉलेज मिल जाए जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। फ़िलहाल हम लोग इस टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं और हमारा जो आज का टॉपिक है वो लिटिल बिट Physics के ऊपर है। तो चलो शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने आपके लिए एक स्पेशल प्रेजेंटेशन बनाया है ताकि हम आपको दिखा सके और हम अच्छे से डिस्कस भी कर सके। So let's get going. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि हमने यहाँ पर टेबल बनाया है ताकि हम आपको समझा पाएँ क्वांटिटीज़ और उसके यूनिट और यूनिट को हम सिंबल में कैसे डिनोट कर सकते हैं। क्वांटिटीज़ यानी उसमें टेम्परेचर आएगा, लेंथ आएगा, मास आएगा। क्वांटिटी को मापने के लिए हम लोग यूनिट का इस्तेमाल करते हैं और यूनिट को दर्शाने के लिए हम शॉर्ट फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं जिसको हम लोग सिंबल्स बोलते हैं। सबसे पहला है टेम्परेचर। टेम्परेचर यानी तापमान, ठीक है। सो तापमान को मापने के लिए हम लोग कौन सा यूनिट का इस्तेमाल करते हैं? अगर हम टेम्परेचर को मेज़र करना चाहते हैं कि कितना टेम्परेचर है तो उसके लिए हम लोग केल्विन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। टेम्परेचर अगर हम क्वांटिटी में लें तो उसकी यूनिट क्या होगी? केल्विन होगी। सो टेम्परेचर की यूनिट होगी केल्विन और केल्विन का सिंबल सिंपली एक कैपिटल के ही होता है। अगर आप कैपिटल के भी लिख लें तो समझ में आ जाएगा कि ये केल्विन का सिंबल है। सो टेम्परेचर का यूनिट होगा केल्विन और उसका सिंबल होगा कैपिटल के, ठीक है। दूसरा है लेंथ। लेंथ क्या होता है? लंबाई, ओके। तो लंबाई मापने के लिए आप जानते हैं पहले से, आप बचपन से करते आ रहे हैं, क्लास टू या थ्री से करते आ रहे हैं। सो अगर हमें स्केल से हमने एक लाइन डाल दी तो हम उसे मीटर में लेते हैं। मीटर के होते हैं ब्रांचेस, सेंटीमीटर होता है, किलोमीटर होता है, है ना। तो वैसे लेंथ अगर हम क्वांटिटी में लें तो उसकी यूनिट मीटर होती है। हम मीटर में ही किसी लंबाई को मापते हैं। अगर हम लेंथ की मेजरमेंट लें तो उसके लिए एज यूनिट मीटर को हम लेते हैं और मीटर का सिंबल होता है एक स्मॉल एम। स्मॉल एम भी लिख लेंगे मीटर की जगह तो समझ में आ जाएगा एम स्टैंड्स फॉर मीटर, ठीक है।
तीसरा है मास। मास यानी भार, ठीक है, मास यानी भार। सो, भार को मापने के लिए हम लोग कौन सा यूनिट का इस्तेमाल करते हैं? जैसे कि मुझे एक केजी चावल दो, मुझे इतना आलू दो, मुझे इतने प्याज दो, तो इसके लिए हम लोग किलोग्राम या शॉर्ट में हम केजी बोलते हैं, उसका इस्तेमाल करते हैं। सो, भार मापने के लिए मास एज अ क्वांटिटी अगर हम उसे मेज़र करना चाहते हैं तो हम उसके लिए किलोग्राम का इस्तेमाल करेंगे। तो हम लोग मास को मेज़र करने के लिए किलोग्राम यूनिट का इस्तेमाल करते हैं और उसका सिंबल होता है स्मॉल केजी, ठीक है। केजी होता है किलोग्राम का शॉर्ट फॉर्म और किलोग्राम को इंडिकेट करने के लिए हम लोग केजी एज यूनिट का इस्तेमाल करते हैं। तो किलोग्राम का सिंबल होता है केजी और मास किलोग्राम की यूनिट से ही मापा जाता है। चौथा है वेट, ठीक है, वेट भी भार होता है, मास टाइप। सो वेट मापने के लिए हम लोग एन का इस्तेमाल करते हैं, आपने देखा भी होगा बहुत सारे प्रोडक्ट्स में, बहुत सारी चीज़ों में। सो वेट यानी भार टाइप, मास की तरह मीनिंग आएगा, पर उसका यूनिट किलोग्राम नहीं होगा, ठीक है। वेट का जो यूनिट होगा वो न्यूटन होगा, ओके। यहाँ पर ना साइंटिस्ट के नाम से ही हो, हुआ है, जैसे कि पास्कल, न्यूटन, केल्विन, तो ये सारे जो है ना, ये साइंटिस्ट, जिस साइंटिस्ट ने इसे निकाला है उनके ही नाम से ही यूनिट्स दिए गए हैं, ठीक है। सो वेट के जो यूनिट है, कौन से यूनिट से वेट मापा जाता है? न्यूटन से मापा जाता है। और न्यूटन को कौन से सिंबल से डिनोट किया जाता है? सिंपली कैपिटल एन से। न्यूटन का जो शॉर्ट फॉर्म होगा वो होगा कैपिटल एन। तो अगर आप कहीं पर भी कैपिटल एन लिख लेंगे तो ये रिकॉग्नाइजेबल है कि ये न्यूटन ही है। सो वेट मापने के लिए हम लोग न्यूटन का इस्तेमाल करते हैं। वॉल्यूम, वॉल्यूम यानी कि जो लिक्विड टाइप, ठीक है, वॉल्यूम, वॉल्यूम का यूनिट होता है क्यूबिक मीटर। मैटर में क्या होता है, अगर आप जानते हैं मैटर, सो मैटर में मास होता है और वॉल्यूम होता है। सो वॉल्यूम का यूनिट होता है क्यूबिक मीटर या फिर आप मीटर क्यूब बोल सकते हैं, पर सबसे अप्रोप्रिएट होता है कि आप क्यूबिक मीटर ही बोलें। सो वॉल्यूम में क्यूबिक मीटर होता है एज यूनिट। वॉल्यूम का यूनिट होता क्या है? क्यूबिक मीटर। और क्यूबिक मीटर को कैसे लिखा जाता है? एम और एक छोटा सा थ्री, जो आप मैथ्स में करते हो, एल्जेब्रिक करते हो, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस करते हैं या इक्वेशन करते हैं, तो उसी की तरह है। तो यहाँ पर एम और ऊपर में थ्री लिखा है। ओके, सो वॉल्यूम का यूनिट है क्यूबिक मीटर या एम क्यूब। सिंबल्स को भी याद रखिएगा, क्वेश्चन में ज़रूर आता है। डेंसिटी, डेंसिटी होता है गहराई। तो गहराई को अगर आप मापना चाहते हैं, डेंसिटी को मापना चाहते हैं, तो कौन सा यूनिट का हम इस्तेमाल करेंगे? वो होगा kilogram per cubic metre. Per cubic metre एक किलोग्राम, तो हम लिखेंगे एम M raise to the power minus cube. Okay, pressure, pressure का यूनिट होगा पास्कल। प्रेशर कहाँ, कहाँ पर, अ, ज़्यादा प्रेशर दिया जा रहा है, आ, अगर आप जानते हैं फोर्स और प्रेशर के बारे में तो आपको पता होना चाहिए प्रेशर होता क्या है। जिस एरिया में ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है उसे हम लोग प्रेशर बोलते हैं। जहाँ पर आप फोर्स लगा रहे हैं तो उस जगह पर प्रेशर पड़ता है। प्रेशर को मापने के लिए हम लोग कौन सा यूनिट का इस्तेमाल करते हैं? पास्कल का। और पास्कल का सिंबल यानी उसका शॉर्ट फॉर्म होता है पी ए, कैपिटल पी और स्मॉल ए। सो पा, ठीक है, सिंबल होता है उसका पा, पी ए, यूनिट होता है पास्कल प्रेशर का। आई होप आपको इससे समझ में आ गया होगा। और भी ढेर तरह की क्वांटिटीज़ हैं, यूनिट्स हैं और उनके सिंबल्स हैं जो मैं लाऊंगी अगले नेक्स्ट वीडियो में, अगले सैटरडे को, ठीक है, ताकि हम एंटायर जो चीज़ें हैं, जितने भी डेटा इन्फॉर्मेशन है, हम उसे कंप्लीट कर ले सेकेंड वीडियो में। शायद तीन या चार वीडियोस लग सकते हैं इसके लिए, पर ये सारी बेसिक्स हैं जो आपको लर्न करने हैं। और हमारे साथ आप यूट्यूब में, वेबसाइट में और इंस्टाग्राम में जुड़े रह सकते हैं। यूट्यूब के अलावा आप वेबसाइट में और इंस्टाग्राम में हमारे साथ कनेक्ट रह सकते हैं। और कमेंट सेक्शन के नीचे में भी आपको लिंक्स मिल जाएंगे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको इन सारे सोशल प्लगइन्स के लिंक मिल जाएंगे। Thank you so much for watching this video. This is Trisha signing off. I will back with an another video very soon. And till then, take care and bye bye.